दिन धनुसियागी की कथा का रस्पान के भग मिरजापुर्चुनाच्छित्र के एक ऐलहट अन्वानगडी मंदरी प्रांगण में चल रहे श्रीराम कथा ग्यान्यागी के दोरान कथा के पांचवे दिन कथावाचक पुरुषटम दाजी महराज ने व्यासपीर से भक्तों को धनोश्यगे की कथा सुनाई थे कथा में जरंची के प्रतिग्यां और स्वेंबर के हर्षण को सबस्तार वड़न करते विए धनोश उठाने की पूरी लिला पदास्तों इंग्मर का दृष्ट कथावाचक ने बड़े ही भाव के प्रस्तित किया भक्तों ने माता जानकी प्रभू सिर्राम की जहांकी का दर्श्रूं किया आचार रगनिंदन दाज ने बताया कि छोटी चाउन या इद्या से पढ़ारे कथावाचक जी सभी भक्तों को सत्य सनातन धर्म का महिम मताते वे प्रभू सिर्राम की जिलाओं का कथा कमादन से रस्पान करा रहे हैं हर्मांगड़ी के गवड़े चैतनी जी महाराज के सामर्द में चलरे कथा में दूर दराज से लोग को पस्तित होकर कथा कानल ले रहे हैं उक्तासर पर मुखे अजमा पांडरा तंदीब चैस्वाल इंजिनियर राजभादर सिंगा आद लोगों पस्तित रहें